नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचे दोस्त आज लिकर के आया हूँ दोस्तों आप सभी के लिए एक अनुखी जानकारी जो आपके लिए बेहत महतोपून होगी दोस्तों हमारे समाज में सुपारी का प्रयोग दो तरह से किया जाता है एक तो पूजा पाठ में और दूसरा पान वा पान मसाले में लेकिन लोगों में ये धालना है कि इसके सिवन से उनके स्वास्थे को हानी होगी बहुत कम लोग ही जानते हैं दोस्तों कि सुपारी और शधिय गुणों से भरपूर होती है इसमें प्रोटीन 4.9 प्रतिर्शत, कार्बोहाइट्रेट 47.2 प्रतिर्शत, वसा 4.4 प्रतिर्शत और खनीज द्रव्य एक प्रतिर्शत होता है साथ ही इसमें टैनिंग, गैलिक एसीड, लिगनीन, एरिकोलीन और एरिकीन जैसे एलकेलाइड भी पाये जाते हैं दोस्तों आईए आज हम सभी सुपारी से होने वाले लाभों के बारे में जानते हैं दोस्तों नमबर वन, डाइबिटीज के कारण कई लोगों को बार बार मुह सुखने की समस्या होती है इसलिए ऐसे लोगों को सलाह दी जाती है कि जब भी मुह सुखे एक सुपारी का टुकड़ा मुह में रखें क्योंकि इसे चबाने से बड़ी मात्रा में सलाईवा निगालता है नमबर टू सुपारी में एंटी बैक्टिरियल गुण होते हैं इसे जला कर इसका पाउडर बना ले और रोजाना मंजन के रूप में अगर आप इसका इस्तिमाल करते हैं तो दातों की साइंस से बचाओ किया जा सकता है इससे आपके दात भी चमकने लगेंगे नमबर टू सुपारी का काढ़ा बना कर घाव पर लगाएं इसके बारी चून को लगाने से भी खून बहना बंद हो जाता है कुछ ही देर में घाव भरने लगता है नमबर फूर सुपारी खाने से तंत्रिका तंत्र उत्तेजित होता है इस पर हुए एक रिसर्च से भी यह बात सामने आई है कि इससे चबाने से तनाव महसूस नहीं होता है इससे आप डिप्रेशन की बिमारी से बचे रहेंगे दोस्तों नमबर फाइव सुपारी में एंटियोक्सिडेंट मौजूद होते हैं जो विशहले पदार्थों और फ्री रेडिकल्स को बाहर निकालने में मदद करते हैं इससे हमारा शरीर रोगों से बचा रहता है नमबर सिक्स जिन लोगों को इसकी जो फ्रीनिया जो की एक दिमागी बिमारी है उनको सुपारी के सेवन की सलाह दी जाती है एक रिसर्च में ये बात सामने आई है कि इस बिमारी में जो रोगी सुपारी का सेवन करते हैं उनके लक्षणों में सुधार होता है नंबर सेवन सुपारी में मौझूद टैनिन नमकता तो एंजियो टेंसिन हाई ब्लड प्रेशर के कंट्रोल में उपयोगी है दुनिया भर में लाखों लोग सुपारी का सेवन करते हैं सुपारी जो दुनिया के कई छेत्रों में खाई जाती है वो दो अलग अलग बनस्पती और चूने का एक मिश्रण है सुपारी का एक भाग यानि अखरोट तार के पेन एरे का कतेचु से आता है कभी कभी अखरोट और चूना पान की बेल में लिप्टा हुआ पीपर बेटल से आता है दोस्तों अक्सर सुपारी का प्रियोग गुटखा में तंबाकू के साथ सेवन किया जाता है लोंग इलाइची या शक्कर स्वाद बढ़ाने के लिए प्रियोग किये जाते हैं जो लोग सुपारी चबाते हैं वो लोग कभी कभी अपने स्वाद के अनुसार खुद का उत्पात बनाने लगते हैं सुपारी कमर्शियल रूपों में भी उपलब्ध है आम तोर पर सुपारी चबाने से ज्यादा लार आती है कुछ लोग ज्यादा लार को या तो थूप देते हैं या निगल लेते हैं परहम परागत रूप से सुपारी मौखिक स्वाक्षता भूख और लार के उत्पात के लिए फायदे मंद होती है अब वैज्यानिकों को पता चला है कि सुपारी चबाने से मौख के कैंसर का खत्रा बढ़ जाता है और यह प्रतिकूल करभ में बच्चों के स्वास्ति को प्रभावित कर सकता है सुपारी के कई रूप उपयोगी भी है ज्यादा तरूप जोखिम भरे और अस्वस्त करते हैं सुपारी एशियाई महाद्वीप के दक्षन प्रसांत, द्वीप समूह, दक्षन पूर्व एशिया, पाकिस्तान और बंगला देश में एक साइको एक्टिव ड्रग के रूप में लोग प्रिय है तो इसलिए अगर आपका चीज सुपारी लेते भी हैं, तो बहुत कम मात्रा में सब्ताह में एक बार आपने थोड़ा सा लिया, वो चबाया, ये आपके लिए लापकारी हो सकता है, लेकिन इसके लॉस भी बहुत सारे होते हैं, जो कि हमने आपको बताया दोस्तों, कि इसम करें, तो डॉक्टरी परामर्श के एकोर्डिंग ही इस्तेमाल करें, अपने बोड़ी के चेक अप कराने के बाद अन्य था ना करें, सुपारी का इस्तेमाल तो बहतर है दोस्तों, तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों, कुछ एक और महतोपून जानकार करें, तब तक के लिए धन्य बाद, नमस्कार दोस्तों.